नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग यहां पर पीएनबी का जो मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है, पीएनबी वन एप्लीकेशन, इस एप्लीकेशन से अगर आप लोग ATM कार्ड अप्लाई करना चाहते हो तो कैसे अप्लाई कर सकते हो घर बैठे। सबसे पहले तो आपको इसको ओपन करना, ओपन करने के बाद इसमें आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। अभी यहाँ पर मैं फ़िलहाल लॉगिन कर लेता हूँ क्योंकि मैंने रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी कर रखा है। उसके बाद दोस्तों जैसे आप यहाँ पर आते हो उसके बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पे नीचे एक डेबिट कार्ड का। अब आपको यहाँ पे इस डेबिट कार्ड वाले पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पर apply for new debit card पे आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपका नाम दिखेगा, जैसे यहाँ पे संतोष कुमार दिख रहा है तो यहाँ पे नेम ऑन कार्ड यानी कि ये जो नाम लिखा हुआ है यही कार्ड के ऊपर रहेगा। अगर आप इसको चेंज करना चाहो तो यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हो। फिलहाल मैं इसको चेंज नहीं करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मेरा नाम यही रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पे जो अकाउंट नंबर है इसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है अपना। उसके बाद दोस्तों आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे अपना ट्रांजैक्शन का जो पिन है वो आपको डाल देना है। जैसे आप यहाँ पे ट्रांजैक्शन पिन डालने के बाद कंफर्म पे क्लिक करोगे आपका यहाँ पर जो कि डेबिट कार्ड अप्लाई हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अभी मैं यहाँ पर ऑलरेडी एक बार अप्लाई कर चुका हूँ तो इसलिए मैं दोबारा से अप्लाई करना नहीं चाहता हूँ। बाकी अगर आप लोगों को करना तो यहाँ पर आप अपना ट्रांजैक्शन पिन डाल दीजिएगा, उसके बाद कंफर्म पे क्लिक कर दीजिएगा और आपका यहाँ पर जो है कि ये अप्लाई हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि ये जो डेबिट कार्ड अप्लाई होगा ये आपके घर पर कितने दिन तक आएगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर अगर ये कोरियर से आपके घर पे आता है तो 15 से 30 दिन में आ जाएगा और अगर आपका 15 से 30 दिन हो जाता है फिर भी नहीं आता है तो आप बैंक में अपने विजिट कर सकते हो जहाँ से आपने अकाउंट ओपन करवा रखा है, जो आपका होम ब्रांच है आप वहाँ पर जा कर के पूछ सकते हो, आपको फिर जो कि ब्रांच की तरफ से भी दे दिया जाएगा, ठीक है। क्योंकि मेरे केस में भी ऐसा ही हुआ था, मेरे को जो कि ब्रांच से मेरा डेबिट कार्ड मिला था, मेरे एड्रेस पे नहीं आया था। तो अगर आपके एड्रेस पे नहीं आता है तो आप जो है कि अपने बैंक ब्रांच में जाकर के वहाँ से भी ले सकते हो या फिर आप कस्टमर केयर से भी बात कर सकते हो, तो वो आपको डिटेल में बता देंगे कि आपका जो डेबिट कार्ड है वो अभी इस समय कहाँ पर है, आपको ब्रांच से मिलेगा या फिर आपके एड्रेस पे आएगा। सो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कैसा था प्लीज़ comment करके ज़रूर बता दीजिएगा।